स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Aditya motoride में और आज हम बात करेंगे आठ upcoming bikes के बारे में जो ये साल 2024 में भारतीय बाजार में लॉन्च होने वाली है। तो यहाँ पर नंबर वन पर आती है Yamaha M T one twenty five. M T one twenty five एक naked street fighter sports bike है जिसकी प्राइसिंग यहाँ पर होने वाली है एक लाख बीस हज़ार रुपये। बाइक का जो लुक्स एंड डिज़ाइन है वो यहाँ पर सेम ही रहेगा एम टी फिफ्टीन की तरह ही, बस यहाँ पर आपको थोड़े बहुत नए कॉस्मेटिक चेंजेस मिलने वाले हैं। हालांकि लुक्स एंड डिज़ाइन आपको सेम ही मिलेगा, बहुत ही तगड़ा डिज़ाइन आपको मिल जाएगा। जो इलेक्ट्रिकल्स का सेटअप है वो भी आपको सेम ही मिलने वाला है। चेंज आपको मिलेगा यहाँ पर इंजन में, जो कि आपको दिया जाएगा वन ट्वेंटी फोर सी सी का single cylinder oil cooled engine, जिसमें आपको फोर्टीन बी एच पी की पावर और इलेवन न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा और नंबर ऑफ गियर्स यहाँ पर आपको छः मिल जाएंगे। बाइक में आपको फुली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल मिलेगा, जो कि देखने में बहुत ही प्यारा लगता है और बहुत ही शानदार फील देता है। डुअल चैनल एबीएस की आपको यहाँ पर कंपैटिबिलिटी मिलेगी। यामाहा की एडवांस टेक्नोलॉजी आपको यहाँ पर दी जाएगी। जो बाइक की बिल्ड क्वालिटी वो आपको बहुत शानदार मिल जाएगी। सामने आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिलेंगे और पीछे आपको मोनोशॉक एब्जॉर्बर सस्पेंशन मिल जाएगा। अब अगर बात करें कि ये बाइक कब तक भारतीय बाजार में लॉन्च हो जाएगी, तो मई 2024 में ये बाइक भारतीय बाजार में लॉन्च होने वाली है। नंबर टू पर आती है Honda C B one fifty R. C B one fifty R एक एक सौ पचास सीसी की स्पोर्ट्स बाइक है, जो कि यहाँ पर आप सबको बहुत पसंद आएगी। बाइक की प्राइसिंग रहेगी एक लाख साठ हज़ार रुपये। जो लुक्स एंड डिज़ाइन है बाइक का वो बहुत ही शानदार देखने में बाइक एकदम एग्रेसिव और स्पोर्टी लगती है। और जो इलेक्ट्रिकल्स है उसमें आपको सामने एलईडी हेडलाइट्स मिलेगी, एलईडी इंडिकेटर्स आपको दिए जाएंगे, पीछे आपको एलईडी टेल लाइट ऑफर करवा दी जाएगी। बात करते हैं इसके इंजन की, तो यहाँ पर आपको मिलेगा वन फोर्टी नाइन सीसी का liquid cooled single cylinder engine, जिसमें आपको बीस बी एच पी की पावर और चौदह न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा और नंबर ऑफ गियर्स यहाँ पर आपको छः मिल जाएंगे। बाइक में आपको फुली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल मिलेगा, डुअल चैनल एबीएस आपको यहाँ पर दिया जाएगा, सामने आपको यूएसडी फोक सस्पेंशन मिलेंगे और पीछे आपको मोनोशॉक एब्जॉर्बर सस्पेंशन मिल जाएगा और 17 इंचेस के अलॉय व्हील्स आपको इसमें ऑफर किए जाएंगे। अब अगर बात करें कि ये बाइक कब तक भारतीय बाजार में लॉन्च हो जाएगी, तो मई 2024 में ये बाइक भारतीय बाजार में लॉन्च होने वाली है। नंबर थ्री पर आती है कीवे आर के एफ वन ट्वेंटी फाइव। ये एक एक सौ पच्चीस सीसी की बाइक है जिसकी प्राइसिंग रहेगी एक लाख रुपए। तो जिस भी फैमिली का बजट कम है वो इस बाइक के लिए जा सकता है। अगर बात कर लेते हैं इस बाइक के लुक्स की, तो लुक्स में बाइक बहुत ही शानदार है, बहुत ही बढ़िया दिखती है। स्पोर्टी और एग्रेसिव डिजाइन इस बाइक को दिया गया है। जो इसके इलेक्ट्रिकल्स की विजिबिलिटी, जो फंक्शनिंग है वो भी यहाँ पर आपको टॉप नॉच क्वालिटी की प्रोवाइड करवा दी जाएगी। बात करते हैं इस बाइक के इंजन की, तो यहाँ पर आपको दिया जाता है वन ट्वेंटी फाइव सीसी का single cylinder liquid cooled engine, जिसमें आपको पंद्रह बी एच पी की पावर और तेरह न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा और नंबर ऑफ गियर्स यहाँ पर आपको छः प्रोवाइड किए जाएंगे। तो ओवरऑल जो परफॉर्मेंस इंजन है वो आपको बहुत ही बेहतरीन इस प्राइस सेगमेंट में मिलने वाली है। बात करते हैं इसके फीचर्स की, तो यहाँ पर आपको डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल मिलेगा, सामने आपको कॉस्ट कटिंग के लिए टेलीस्कोपिक फ्रंट सस्पेंशन मिलेंगे और पीछे आपको मोनोशॉक एब्जॉर्बर सस्पेंशन मिल जाएगा। सिंगल चैनल एबीएस और डुअल डिस्क ब्रेक के साथ में आपको ये वाली बाइक मिल जाएगी। अब अगर बात करें कि ये बाइक कब तक भारतीय बाज़ार में लॉन्च हो जाएगी तो अप्रैल एंड या फिर मई के स्टार्टिंग में ये बाइक कंफर्म भारतीय बाज़ार में लॉन्च होने वाली है। नंबर फोर पर आती है Yamaha X S R one fifty five. X S R one fifty five का काफ़ी लोग बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं क्योंकि बहुत ही शानदार बाइक है ये, जिसकी प्राइसिंग रहेगी एक लाख साठ हज़ार रुपये। बाइक का जो लुक्स एंड डिज़ाइन है वो बहुत ही गजब का है, देखने में बाइक एकदम शानदार लगती है। नियो रेट्रो सीरीज़ के अंदर ये बाइक आती है। इसके इलेक्ट्रिकल्स की बात करें तो सामने आपको एलईडी हेडलाइट्स मिलेगी, एलईडी इंडिकेटर्स आपको दिए जाएंगे और पीछे आपको एलईडी टेल लाइट ऑफर करवा दी जाएगी। बाइक का जो ओवरऑल इंजन की बात करें तो उसमें आपको मिलेगा 155 सीसी का single cylinder liquid cooled engine, जिसमें आपको 19.3 bhp की पावर और 14.7 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा और नंबर ऑफ गियर्स यहाँ पर आपको छः ऑफर किए जाएंगे। बाइक में आपको फुली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल मिलेगा, अपराइट हैंडल बार मिलेगा, तो आपको किसी भी तरह का बैक पेन नहीं आएगा। आप दो लोग आराम से कंफर्टेबल होकर इसमें ट्रैवल कर लोगे। Dual disc brake with dual channel ABS आपको इसमें दिया जाएगा। सामने आपको यूएसडी फोक सस्पेंशन मिलेंगे और पीछे आपको मोनोशॉक एब्जॉर्बर सस्पेंशन मिल जाएगा। अब अगर बात कर लेते हैं कि ये बाइक कब तक भारतीय बाजार में लॉन्च हो जाएगी तो जून 2024 में ये बाइक भारतीय बाजार में लॉन्च होने वाली है। नंबर फाइव पर आती है लेक्स मोटो एल एक्स आर 125। तो जिस भी फैमिली का बजट कम है और उसको एक फुली फेड वाली स्पोर्ट्स बाइक चाहिए तो वो इस बाइक के लिए थोड़ा सा वेट कर सकते हैं। बाइक की प्राइसिंग यहाँ पर रहेगी एक लाख तीस हज़ार रुपये। जो बाइक को ओवरऑल लुक्स एंड डिज़ाइन है वो काफ़ी स्पोर्टी और देखने में बाइक एकदम शानदार लगती है और उसको जो इलेक्ट्रिकल्स की विजिबिलिटी है, जो फंक्शनिंग है, वो भी यहाँ पर आपको टॉप नॉच क्वालिटी की प्रोवाइड करवा दी जाती है। बाइक में आपको इंजन मिलेगा 124 सीसी का single cylinder liquid cooled S O H C engine, जो कि आपको फ्यूल इंजेक्टर में मिलेगा। बाइक में आपको मिलेगा 12 बी एच पी की पावर और 11 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा और नंबर ऑफ गियर्स यहाँ पर आपको 6 प्रोवाइड करवा दिए जाएंगे। Dual disc with single channel ABS यहाँ पर आपको दिया जाएगा। एनालॉग और डिजिटल का इंस्ट्रूमेंट कंसोल मिलेगा। फुली फेड में आपकी बाइक मिलती है, जैसे कि मैंने आपको बताया। जो लुक्स है वो बहुत ही शानदार मिलता है। सामने आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिलेंगे और पीछे आपको मोनोशॉक एब्जॉर्बर सस्पेंशन मिल जाएगा और 13.5 लीटर का फ्यूल टैंक आपको यहाँ पर दिया जाता है। अब अगर बात करें कि ये बाइक कब तक भारतीय बाजार में लॉन्च हो जाएगी तो जून 2024 में ये बाइक भारतीय बाजार में लॉन्च होने वाली है। नंबर सिक्स पर आती है हस्कवर्ना स्वार्टपिलियन 125। स्वार्टपिलियन 125 बहुत ही जल्द भारतीय बाजार में लॉन्च होने वाली है, जिसकी प्राइसिंग यहाँ पर रहेगी एक लाख पच्चीस हज़ार रुपये। बाइक का जो लुक्स एंड डिज़ाइन है वो स्वार्टपिलियन 250 की तरह ही होने वाला है, बस यहाँ पर आपको थोड़े बहुत नए कॉस्मेटिक चेंजेस इस बाइक में देखने को मिलेंगे। बाइक में आपको जो लुक्स है वो सेम ही मिलेगा, जो इलेक्ट्रिकल सेटअप है वो भी आपको यहाँ पर सेम ही मिलने वाला है। बात कर लेते हैं इसके इंजन की, तो यहाँ पर आपको दिया जाने वाला है 124 सीसी का single cylinder liquid cooled engine, जिसमें आपको 14.5 bhp की पावर और 12 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा और नंबर ऑफ गियर्स यहाँ पर आपको 6 मिलने वाले हैं। बाइक में आपको फुली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल मिलेगा, सिंगल चैनल एबीएस आपको यहाँ पर प्रोवाइड किया जाएगा, स्पोक व्हील्स आपको इस बाइक में मिलने वाले हैं। सामने आपको कॉस्ट कटिंग के लिए टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिलेंगे, लेकिन हो सकता है कि यहाँ पर आपको यूएसडी फोक सस्पेंशन भी मिल सकते हैं और पीछे आपको मोनोशॉक एब्जॉर्बर सस्पेंशन ही मिलेगा और डुअल डिस्क ब्रेक में आपको ये वाली बाइक मिलने वाली है। अब अगर बात कर लेते हैं कि ये बाइक कब तक भारतीय बाज़ार में लॉन्च हो जाएगी तो मई 2024 में ये बाइक भारतीय बाज़ार में लॉन्च होने वाली है। नंबर सेवन पर आती है Yamaha X S R one twenty five. X S R one twenty five की प्राइसिंग यहाँ पर होने वाली है एक लाख रुपए। तो जिस भी फैमिली का बजट कम है उसके लिए ये एक बहुत ही शानदार नियो रेट्रो बाइक आने वाली है। बात करते हैं लुक्स की, तो लुक्स बाइक का बहुत ही शानदार देखने में बाइक एकदम प्यारी लगती है और बहुत ही शानदार लुक्स इस बाइक को दिया गया है। इलेक्ट्रिकल्स की बात करें तो सामने आपको एलईडी हेडलाइट्स मिलेगी, बल्ब इंडिकेटर्स मिलेंगे और पीछे आपको राउंड शेप में एलईडी टेल लाइट मिल जाएगी। बाइक के इंजन की बात करें तो यहाँ पर आपको मिलेगा 124 सीसी का oil cooled single cylinder engine, जिसमें आपको 15 bhp की पावर और 14.5 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा और नंबर ऑफ गियर्स यहाँ पर आपको 6 मिल जाएंगे। बाइक में आपको फुली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल मिलेगा, अपराइट हैंडल बार मिलेगा, डुअल डिस्क ब्रेक और सिंगल चैनल एबीएस की कंपैटिबिलिटी मिलेगी। फ्रंट में आपको टेलीस्कोपिक फोक सस्पेंशन मिलेंगे और पीछे आपको मोनोशॉक एब्जॉर्बर सस्पेंशन मिलने वाला है। अब अगर बात कर लेते हैं कि ये बाइक कब तक भारतीय बाज़ार में लॉन्च हो जाएगी, तो ये बाइक मई 2024 में भारतीय बाज़ार में लॉन्च होने वाली है। नंबर एट पर आती है Honda C L two fifty. C L two fifty एक स्क्रैम्बलर बाइक है जिसकी प्राइसिंग यहाँ पर रहेगी दो लाख रुपए और दो लाख रुपए के हिसाब से जो बाइक आपको होंडा कंपनी ऑफर करने वाली है वो बहुत ही बेहतरीन रहेगी। बाइक का जो लुक्स एंड डिज़ाइन है वो डिसेंट ही है, लेकिन डिसेंट लुक्स में भी ये बाइक देखने में बहुत ही शानदार लगती है। जो इसके इलेक्ट्रिकल्स की विजिबिलिटी है, जो फंक्शनिंग है, वो भी आपको टॉप नॉच क्वालिटी की मिल जाती है। बात करते हैं इसके इंजन की, तो यहाँ पर आपको मिलेगा 249 सीसी का single cylinder liquid cooled engine, जिसमें आपको 28 bhp की पावर और 20 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा और नंबर ऑफ गियर्स यहाँ पर आपको 6 मिलने वाले हैं। फुल्ली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल मिलेगा, सामने आपको कॉस्ट कटिंग की जाएगी, टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिलेंगे और पीछे आपको मोनोशॉक एब्जॉर्बर सस्पेंशन मिलने वाला है। Dual disc with dual channel ABS में आपको ये वाली बाइक ऑफर करवा दी जाने वाली है। अब अगर बात कर लेते हैं कि ये बाइक कब तक भारतीय बाज़ार में लॉन्च हो जाएगी, तो दोस्तों मई 2024 में ये बाइक भारतीय बाज़ार में लॉन्च होने वाली है। बाकी दोस्तों आप कमेंट करके ज़रूर बताना कि इन आठ बाइक्स में से कौन सी बाइक यहाँ पर आपको सबसे ज़्यादा पसंद आई है। तो उम्मीद है कि आप सभी को ये वीडियो पसंद आई होगी और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो उसको लाइक करो, शेयर करो और अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दो, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए ऐसी ही वीडियोस लाता रहता हूँ। अभी के लिए thanks, till then wait for my new upcoming videos.